हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Profit study में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं railway group D biggest update 2024 के अंतर्गत GM POWER से रिलेटेड। ठीक है, अगर आप भी आईटीआई पास स्टूडेंट हैं, रेलवे से अप्रेंटिसशिप किए हैं या फिर करने के बारे में सोच रहे हैं, मन में ख्याल आ रहा कि हमें भी रेलवे से अप्रेंटिसशिप करना चाहिए, और जो रेलवे से अप्रेंटिसशिप पास कर चुके हैं सभी कैंडिडेट वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि आपका भविष्य आपके अपने हाथों में है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, आगे वीडियो में बने रहिए, सारा कुछ आपको डिटेल से बात करने वाले हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि 20 तारीख से पूरा प्रोटेस्ट हो रहा था, हालांकि वो भर्ती का बात अलग है और यहाँ पे GM POWER का बात अलग है, पर थोड़ा सा आपको यहाँ पे हम सिर्फ यूनिटी के बारे में थोड़ा सा रिलेट करके आपको बता रहे हैं, समझने का प्रयास करिएगा। जब से आपका एएलपी का भर्ती आया तब से लेकर सभी शिक्षक और सभी स्टूडेंट के सपोर्ट से 20 तारीख को ट्विटर कैंपेन हुआ। उसके बाद जब यहाँ पे रिजल्ट नहीं मिल पाया तो साथियों, अगर आप भी रेलवे का प्रिपरेशन कर रहे हो तो आज की इस वीडियो में हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए बेस्ट प्रिपरेशन के लिए किरण पब्लिकेशन की तरफ से, जिसमें आपका ALP technician, RPF SI constable, group D, NTPC जैसे रेलवे के किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए best of the best option आपके सामने किरण पब्लिकेशन का बुक आता है। इसके माध्यम से आप अपने प्रिपरेशन को और स्ट्रॉन्ग और मजबूत बना सकते हो। और इस बुक की सबसे खास बात यह है कि इसमें आपका जनरल साइंस में सत्ताईस हजार से ज़्यादा आपको क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसके साथ साथ आपको उन्नीस सौ बानवे से लेकर दो हज़ार बाईस तक में जितने भी रेलवे का एग्जाम हुआ है, हर एग्जाम का आपका ईयर वाइज और टॉपिक वाइज आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलता है। और ये आपका साइंस का बुक है और इसके साथ साथ आपका सिमिलरी मैथमेटिक्स का भी बुक आता है, जिसमें दस हजार से ज्यादा आपको प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर देखने को मिलता है। उन्नीस सौ छियानवे से लेकर अब तक ऑब्जेक्टिव टाइप सारा क्वेश्चन आपको टीसीएस प्रीवियस ईयर पैटर्न पे बेस्ड मिलता है। बुक को बाय करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, नहीं तो आप नियरेस्ट बुक स्टोर पे जाके इस बुक को परचेस कर सकते हो। कल के डेट में सत्ताईस तारीख को पटना में राजेंद्र नगर में पटना के जितने भी स्टूडेंट थे, मतलब बिहार के जितने भी स्टूडेंट थे, सभी लोग के द्वारा एक शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट को अंजाम दिया गया, जिसमें कहीं पे पथराव भी हुआ, ये भी खबर सुनने को आ रहा। और उसके बाद यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का एक ऑफिशियली बयान भी आया है, जो हम इस वीडियो के बाद आपको नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में डिटेल से आपको अपडेट करेंगे। ठीक है, तो ये कैसे संभव हो पाया, आपसे मैं सवाल करता हूं कि कैसे संभव हो पाया जब सभी छात्रों ने, टीचरों ने अपनी मांग को रखा, अपना प्रदर्शन जाहिर किया, तो जाके ये संभव हो पाया। अन्यथा अगर वो भी आप लोग जैसे चुप हो, अगर वो सभी भी चुपचाप से आराम से एक्सेप्ट कर लेते कि हाँ भैया छप्पन सौ छियानवे भर्ती आया है, ठीक है भैया हम इसको एक्सेप्ट करते हैं, हम इतना ही में अपना फॉर्म भरेंगे, चाहे करोड़ों फॉर्म अप्लाई हो, जो भी कट ऑफ जाएगा हमको मंजूर है, तो क्या जो आज के डेट में मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का बयान आया है वो पॉसिबल हो पाता? नहीं हो पाता।
ठीक है, तो आप सभी को हम यही संदेश देना चाहेंगे कि यूनिटी बनाइए। GM POWER लागू करना कोई बड़ी बात नहीं है, ध्यान से समझिएगा मेरी बातों को। GM POWER लागू करवाना कोई बड़ी बात, बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात यह है कि आप लोग इकट्ठा और यूनिटी में नहीं हो। ठीक है, आईटीआई पास स्टूडेंट की बात करें या फिर अप्रेंटिसशिप स्टूडेंट की बात करें, वो दो पार्ट में बटे हुए हैं। ठीक है, अब दो पार्ट में कैसे बटे हुए हैं उसके बारे में भी थोड़ा सा आपको यहाँ पे बताना चाहेंगे कि एक पहला समूह जो है, ठीक है, समूह फर्स्ट जो बोलता है कि भैया हमको 20% का आरक्षण मिल रहा है ना, हम इसमें से एग्जाम निकाल लेंगे। ठीक है, और जो समूह सेकंड है, जो दूसरा ग्रुप है, उसका यह कहना है कि भैया हमको 20% नहीं चाहिए, हमको सीधा चाहिए हमारा GM POWER, जो 2015 तक यहाँ पे लागू किया गया था। जैसे ही सेंट्रल का गवर्नमेंट यहाँ पे चेंज हुआ, हमारा GM POWER का तहस नहस सत्यानाश कर दिया गया। अब ये जो समूह फर्स्ट में है, ऐसा नहीं कि अगर GM POWER लागू होगा तो ये सभी छात्र मुंह उठाकर नहीं जाएंगे कि हाँ भैया हमें भी GM POWER चाहिए। ये सभी छात्र जो समूह एक में है, ग्रुप फर्स्ट में है, वो लोग बोल दे कि हमें GM POWER से कोई भी लेना देना नहीं, अगर रेलवे GM POWER लागू भी करेगा तो हम जीएम उसका बेनिफिट नहीं लेंगे, ऐसा नहीं होगा। ये, ये समूह भले ही आज साथ नहीं दे रहा है, पर बेनिफिट उठाने के लिए सबसे पहले यही समूह वर्ग आएगा, समूह फर्स्ट ही आएगा। और यहाँ पे जो समूह टू है, जो यहाँ पे निरंतर प्रयास कर रहा कि किसी भी सूरत में हमें हमारा हक चाहिए, हम डबल स्किल्ड है तो हमें हमारा हक चाहिए, हम भी रेलवे के ही बच्चे हैं, हम भी रेलवे से ही ट्रेनिंग किए हैं, ऐसा नहीं कि कोई हम दूसरे संस्थान से ट्रेनिंग किए हैं, दूसरे प्राइवेट लिमिटेड से ट्रेनिंग किए हैं तो हमें आप यहाँ पे बाहर करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। रेलवे से किए हैं, रेलवे का एक एक पुर्जे के बारे में जानते हैं, ऐसा कौन सा पार्ट है, ऐसा कौन सा सिस्टम है, ऐसा कौन सा वर्कशॉप है जिसके बारे में रेलवे अप्रेंटिस को नॉलेज नहीं है। हर क्षेत्र के बारे में रेलवे अप्रेंटिस साथी जानते हैं। पर वही कहा जाता है ना कि जब तक आप लोग ये दो पार्ट में डिवाइड रहोगे ना तो कैसे यहाँ पे यूनिटी बनेगा। आप लोगों को सीखना चाहिए कि सोचिए, बात करें तो 10 दिन पहले भर्ती आया, एएलपी का पहले भर्ती 10 दिन पहले भर्ती आया। आप लोगों को भी पता है कि 20 तारीख के आसपास यहाँ पे आपका सारा कुछ यहाँ पे आया था ऑफिशियली। तो सोचिए इतना कम टाइम में यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे इसके ऊपर एक्शन ले लिया है कि हाँ जी भैया हम आपका जो भी बात है हम मानेंगे। तो 10 दिन के अंदर अंदर तक मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे इस पे फैसला सुना रहा, तो आपका तो मांग लंबे समय से चल रहा, तो फिर आप लोग क्यों पीछे हट रहे हो, आप लोग क्यों पीछे हट रहे हो? अरे भैया जो फर्स्ट समूह में उनकी बात हटाइए, इनको छोड़ दीजिए, जो कम से कम समूह टू में है वो तो साथ सभी यूनिटी बनाइए। और आपका यूनिटी को दर्शाने के लिए उन्नीस, सॉरी उनतीस, ध्यान से सुनिएगा, 29 जनवरी को एक बिगेस्ट प्रोटेस्ट रखा गया है। अगर आप चाहते हो कि आप मैथ के उलझन में आपको नहीं फंसना है, रीजनिंग के उलझन में आपको नहीं फंसना है, कंपटीशन के उलझन में आपको नहीं फंसना है, तो डियर अभी भी आपके पास मौका है। आपका एज निकल रहा है, आप कंपटीशन के फील्ड में नहीं जाना चाहते हो, उतना बेसिक आपका मजबूत नहीं है, तो प्रोटेस्ट को सफल बनाइए। जब तक आप लोग इसमें भागीदारी नहीं करोगे ना डियर, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा आने वाला टाइम में आप लोगों के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे मैं फिर से वही बात को रिपीट कर रहा हूं कि GM POWER लागू करना कोई भी बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे एक बात करते हैं कि बहुत सारे साथी बोलेंगे कि हमारा टीचर साथ नहीं देते हैं, तो हम एक बात आपको बता देना चाहेंगे कि टीचर साथ देते नहीं है और ना ही देंगे। ये जो कड़वी सच्चाई आप लोगों को मैं बता रहा हूं, भले कुछ साथी को यहाँ पे बुरा लग रहा होगा कि ये क्या बोल रहा हूं, पर 110% जो सही है वही हम आपके सामने बात रख रहे हैं कि टीचर आपका कोई साथ नहीं देंगे। कोई भी सोचेगा कि उनकी दुकान बंद हो जाए, कोई भी सोचेगा कि उनकी रोजी रोटी बंद हो जाए, कोई नहीं सोचेगा। इसीलिए आपको अपनी लड़ाई खुद लड़नी है। कोई साथ, कोई टीचर आपका साथ नहीं देगा। जो रेलवे एक्ट अप्रेंटिस के बारे में बताता है सिर्फ वही टीचर जो है दो चार, पूरे यूट्यूब पे आप देखिएगा ना तो दो चार ऐसे ही चैनल मिलेंगे जो आपका GM POWER को सपोर्ट करते हैं। अन्यथा कल हमारे पास एक स्टूडेंट ने वीडियो सेंड किया, उसमें लाइव सेशन चल रहा था किसी चैनल का, पर्टिकुलर हम यहाँ पे नाम नहीं लेना चाहेंगे, ठीक है। लाइव चैनल, लाइव जो यहाँ पे सेशन चल रहा था और उसमें एक कैंडिडेट जो वहां पे अपना सुझाव रखा कि सर एक्ट अप्रेंटिस को भी सपोर्ट करिए, तो पता है उस टीचर ने क्या कहा, आपको जान के बहुत ही हैरानी होगी कि उनका यही कहना है कि भैया हमको एक्ट अप्रेंटिस से कोई भी मतलब नहीं है, हमको GM POWER से कोई भी मतलब नहीं है, उनको मतलब है सिर्फ कोर्स से, भैया जाइए उनका कोर्स लीजिए, बात खत्म। तो आप लोग पढ़े लिखे हो, आप लोग जागरूक हो, इस बात को समझिए। जो GM POWER को सपोर्ट करता है उसका आप सपोर्ट करो, अगर जो GM POWER का सपोर्ट करता है उसका आप लोग सपोर्ट ही नहीं करोगे, जो GM POWER का सपोर्ट नहीं करता उसका आप लोग सपोर्ट करोगे, तो तालमेल ऐसे बनेगा नहीं ना। तालमेल बनना चाहिए। जो GM POWER का सपोर्ट करे उसके सपोर्ट में आप लोगों को भी जाना होगा। और हम सभी जितने भी शिक्षकगण हैं जो एक्ट अप्रेंटिस को अभी तक सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, मैं सभी से निवेदन करूंगा कि एक्ट अप्रेंटिस को सपोर्ट करिए। ऐसा नहीं कि अगर इन सभी का सर्विस हो जाएगा तो आपका कोर्स यहाँ पे नहीं चलेगा, चलेगा। एएलपी का भर्ती है, एनटीपीसी का भर्ती है, उसके बाद यहाँ पे RPF, SI, constable, junior engineer, तमाम तरह का भर्ती रेलवे निकालता है। पर फिर भी टीचर ऐसा नहीं करते हैं, सपोर्ट करना ही नहीं चाहते हैं। कौन चाहेगा कि उनका जो लाखों लाख का यहाँ पे सेल है, करोड़ों का सेल है, वो जीरो हो जाए? कोई भी नहीं चाहेगा, इसीलिए कोई भी इनका सपोर्ट नहीं करते हैं। पर कोई बात नहीं, जितना हम लोग हैं उतना ही में यूनिटी बनाकर इस प्रोटेस्ट को सफल बनाना है, ठीक है। आगे आपको पूरा हम डिटेल आपको बता देते हैं कब जाना है, कहां जाना है। अगर आप चाहते हो कि सीधी भर्ती का सपना साकार हो जाए, GM POWER का जो सपना है वो साकार हो जाए, जब अन्य छात्र 10 दिन में रेलवे से अपना मांग को कबूल करवा सकते हैं तो आपके पास क्यों नहीं? आप तो 15 से लड़ रहे हो, 16 से लड़ रहे हो। जो एसोसिएशन है, जो भी एसोसिएशन कार्य कर रही है, उनसे भी हम निवेदन करेंगे कि एक एक सही गाइडलाइंस के अनुसार हम, मैं ये मानता हूं कि हमसे ज़्यादा आपके पास अनुभव है, तो बस सही गाइडेंस में सही दिशा में कार्य करिए। और जो साथी हमारे आपसे जुड़े हुए हैं, हमसे जुड़े हुए हैं या फिर अन्य चैनल से जुड़े हुए हैं, उनसे हम भी उनसे भी यही निवेदन करेंगे कि जल्द से जल्द हमको GM POWER तक पहुंचाने के कृपा करिए, ताकि ये जो छात्र बरसों से इंतजार कर रहे हैं कि आज नहीं तो कल GM POWER होगा, और यहाँ पे बरसों से रेलवे में एक्ट अप्रेंटिस का जो वैकेंसी है धड़ाधड़ निकल रहा है और छात्र धड़ाधड़ कट ऑफ आप देखिएगा ना तो आपका माइंड फ्यूज हो जाएगा कि इतना कट ऑफ आपको देखने को मिल रहा। एक से एक टॉपर टॉपर स्टूडेंट भी रेलवे से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं, क्यों? 20% के लिए नहीं, GM POWER के लिए। आगे आपको पूरा शेड्यूल देख बताते हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, आपका यहाँ पे 19 जनवरी 2024 के डेट में, अर्थात कल के डेट में, ये जो प्रोटेस्ट का आगाज किया गया, हालांकि हमारे तक इंफॉर्मेशन पहुंचने में थोड़ा सा डिले हो गया, इसलिए हम थोड़ा सा डिले आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं, पर कोई बात नहीं। 19 जनवरी 2024 के सॉरी 29 जनवरी 2024 के डेट में जंतर मंतर पर सुबह 9 बजे से बिगेस्ट प्रोटेस्ट का आयोजन किया गया है। तो आप सभी से हम यही निवेदन करेंगे कि देश के कोने-कोने से जितने भी रेलवे एक्ट अप्रेंटिस छात्र हैं या फिर जो अप्रेंटिस नहीं भी किए हैं, कृपया करके सभी छात्र अप्रेंटिसशिप वालों का सपोर्ट करिए। GM POWER को पुनः बहाल करना है, दिल्ली चलो का नारा लगाना है, 29 जनवरी 2024 को जंतर मंतर पर आना है। फिर से सुन लीजिए, GM POWER को पुनः बहाल करना है, दिल्ली चलो का नारा लगाना है और 29 जनवरी 2024 को सीधे प्रोटेस्ट करने आना है। विरोध प्रदर्शन, विशाल विरोध प्रदर्शन यहाँ पे रखा गया है कि भैया आप सबकी मांग को पूरा कर रहे हो, एएलपी में सीट बढ़ा रहे हो, टेक्नीशियन का भर्ती दे रहे हो, तो हमारा भी तो मांग पूरा कर दो। ऐसा तो नहीं है कि रेलवे में वैकेंसी नहीं है, 3 लाख से ऊपर सीटें खाली हैं, आप लोगों को भी पता होगा क्योंकि हम हमेशा चैनल के माध्यम से आप लोगों को अपडेट देते रहते हैं। तो इन सभी मद्देनजर सीधे सीधे रेलवे अप्रेंटिस को बहाल करना होगा, GM POWER पुनः लागू करना होगा। तो आज के लिए इतना ही। बाकी अगर आपके मन में कोई सुझाव होगा, कोई डाउट होगा और इसी तरह का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इससे रिलेटेड आपके मन में जो भी आपका भावनात्मक सकारात्मक सुझाव है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर प्रोवाइड करिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।